हेलो क्लास, मैं पवन मिश्रा और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जो जिस टॉपिक पे बात करेंगे, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, Central Board of Secondary Education. आप जब एट क्लास के बाद जब आप आए, आए होंगे स्कूल टाइम से ही, मतलब आप आ, हमेशा आपने सीबीएसई का नाम सुना होगा और स्पेशली जब आप नाइन टेंथ क्लास में ट्वेल्थ क्लास में गए होंगे तो सीबीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम आ गए, बोर्ड के एग्ज़ाम आ गए। तो उस समय सीबीएसई के बारे में आप जानने लग गए होंगे कि सीबीएसई एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऐसा बोर्ड है जो क्या करवाता है, टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स करवाता है। उस समय आपको इतना पता चल गया होगा सीबीएसई के बारे में। तो एक ऐसा नाम जो आप बचपन से ही सुनते चले आ रहे हो, सीबीएसई। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे कि सीबीएसई क्या है, इसके रोल्स एंड फंक्शंस के बारे में हम जानेंगे। तो हम शुरू करते हैं। फुल फॉर्म क्या है? Central Board of Secondary Education, Hindi में इसको केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड हम कहते हैं। और CBSE was reconstituted in on first July 1962 कि सीबीएसई को 1 जुलाई 1962 को फिर से पुनर्गठित किया गया था। इसका मतलब क्या है? मतलब ये पहले ही बन चुका था। तो इसकी भी अपनी एक हिस्ट्री रही है। अगर हम आज़ादी से पहले की बात करते हैं तो 1921 में जो सबसे पहला जो बोर्ड बनाया गया था, Uttar Pradesh Board of High School and Intermediate Education 1921 में बनाया गया। और उसमें कौन-कौन से जो एरियाज़ थे शामिल थे, तो राजपूताना जिसको हम राजस्थान कहते हैं, ग्वालियर, सेंट्रल इंडिया उस समय इसके अधिकार क्षेत्र में थे। उसके बाद 1929 को जैसे जैसे इसका दायरा बढ़ता गया तो इसका नाम चेंज करके Board of High School and Intermediate Education Rajputana दे दिया गया। और उस समय इसमें कौन-कौन से एरिया जुड़े, अजमेर, मारवाड़, सेंट्रल इंडिया और ग्वालियर, ठीक है। और धीरे-धीरे हम आगे चल के 1947 में हमें आज़ादी मिली और 1952 में इसका दायरा और बढ़ा, तो इसका नाम जो आज हम देखते हैं सीबीएसई, तो 1952 में इसका नाम इसको क्या दिया गया, CBSE Central Board of Secondary Education. और आगे चल के आफ्टर 10 ईयर 1962 में इसको फिर से रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया। और तब से जो सीबीएसई है हायर एजुकेशन को पूरे नेशनल लेवल पे और बेहतर करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए काम करता है। और जैसा कि आपको बचपन से पता है कि जो सीबीएसई है बोर्ड के एग्ज़ाम्स भी कंडक्ट करता है टेंथ और ट्वेल्थ, और जो बच्चे पास करते हैं उनको सर्टिफिकेट भी, पासिंग सर्टिफिकेट भी देता है।
It is an autonomous body fully controlled by the government of India की यह भारत सरकार द्वारा पूरी तरीके से नियंत्रित एक स्वायत्त संस्थान है, निकाय है। It is a national level board of education in India for public and private schools. और इसमें हम देखते हैं कि भारत में जितने ज़्यादातर सरकारी स्कूल जो हैं और जो प्राइवेट स्कूल हैं, बहुत सारे स्कूल हैं जो सीबीएसई से एफिलेटेड हैं। अक्सर आप देखते होंगे कि स्कूल के बाहर लिखा होता है सीबीएसई एफिलेटेड स्कूल, मतलब वो किससे मान्यता प्राप्त है, एफिलेटेड है, सीबीएसई से है। तो इसके अंडर में हज़ारों जो पब्लिक स्कूल हैं, गवर्नमेंट स्कूल हैं, इसके अंडर में काम करते हैं, इसके रूल्स को फॉलो करते हैं। CBSE has set a good standard of education in India कि सीबीएसई ने भारत में शिक्षा का एक अच्छा मानक स्थापित किया है। सीबीएसई की डिग्री को एक अच्छी डिग्री माना जाता है। इसकी जो सर्टिफिकेट जो देता है टेंथ और ट्वेल्थ क्लास को, आप इंडिया में कहीं पे भी जाओ, अगर जॉब के लिए जाओ, किसी चीज़ के लिए, अगर सबको पता है कि सीबीएसई से आपने अगर टेंथ एंड ट्वेल्थ की है तो उसकी अपनी एक अलग रैपो है, एक अपना अलग स्टैंडर्ड है। इसको कोई भी नहीं कह सकता कि ये मतलब ये डिग्री गल, ये सर्टिफिकेट गलत है गलत तरीके से, क्योंकि सीबीएसई ने एक अच्छा स्टैंडर्ड पूरे इंडिया में स्थापित किया है। इसका एक नाम है, एक अच्छा रुतबा है। With its influential education policies, C B A, C B S E has reformed the education system of the country. कि अपनी प्रभावशाली शैक्षिक नीतियों के साथ सीबीएसई ने देश की शिक्षा प्रणाली में सुधार किया है। हमेशा नए नए पाठ्यक्रम लेकर आता है, शिक्षा को और बेहतर बनाने का हमेशा प्रयास करता रहता है CBSE. CBSE has asked all school affiliated to follow only NCERT curriculum की जितने भी इंडिया में स्कूल्स हैं जो सीबीएसई से एफिलेटेड हैं, तो सीबीएसई उनसे क्या कहता है कि आप एनसीईआरटी की ही बुक्स को यूज़ करेंगे, उसको ही फॉलो करेंगे। There are approximately twenty thousand two ninety nine school in India and two twenty schools in 28 foreign countries affiliated to CBSE। तो सीबीएसई क्या है, एक नेशनल बोर्ड ना होकर एक इंटरनेशनल बोर्ड भी आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि ट्वेंटी एट कंट्री में टू ट्वेंटी जो स्कूल्स हैं वो भी सीबीएसई से एफिलेटेड हैं। The head office of the board is situated in New Delhi. Board का प्रधान कार्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। अब हम इसके फंक्शंस एंड ड्यूटीज़ की बात करते हैं। इसके जो मुख्य कार्य और कर्तव्य कौन-कौन से हैं, तो innovation in teaching learning method methodology, शिक्षण अधिगम पद्धति में नवाचार लाना, नयापन लाना, समय के हिसाब से टीचिंग लर्निंग को और बेहतर बनाना, टीचर्स को नए नए जो मेथड्स हैं उनसे इंट्रोड्यूस कराना और समय समय पे इसके रिगार्डिंग वर्कशॉप करना, ताकि टीचर्स की जो उनकी जो प्रोफेशनल जो टीचिंग स्किल्स है उसको और अच्छा किया जा सके। Reforms in examination and evaluation practices की परीक्षा और मूल्यांकन प्रथाओं में सुधार करना, कि समय की ज़रूरतों को ध्यान में रखकर, सोसाइटी की बच्चों की नीड को ध्यान में रखकर एजुकेशन और जो एग्जामिनेशन और इवेल्युएशन प्रैक्टिसेस हैं इसमें सुधार करना। Skill learning by adding job oriented and job linked outputs की कौशल विकास द्वारा विद्यार्थियों को रोजगार उन्मुख बनाना। तो आपको पता है कि टेंथ या उसके बाद जो सीबीएसई है ये प्रोफेशनल कोर्सेज भी चलाता है कि आप स्कूल में आप नॉर्मल कोर्स के साथ साथ अलग अलग जो ये वोकेशनल कोर्सेज हैं आप उसको भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे जो है जैसे हम कुछ कोर्सेज़ की बात करते हैं, फैशन डिज़ाइनिंग हो गया, और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं बुटीक का है, तो इस तरह के जो कोर्सेज़ हैं सीबीएसई चलाता है ताकि बच्चों की जो स्किल है उसको डेवलप किया जा सके, उनको जॉब मिल सके। इसके अलावा अगर हम एग्जामिनेशन एंड इवेल्युएशन प्रैक्टिसेस की बात करते हैं, इसमें रिफॉर्म की बात करते हैं, तो आपको याद होगा कि जब आप स्कूल में थे तो आपका F A one, F A two, F A three, F A four, S A one, S A two, तो ये सारा जो इनका एग्जामिनेशन एंड इवेल्युएशन प्रैक्टिसेस थी, जिसका मेन पर्पज़ क्या था, एग्जामिनेशन में रिफॉर्म करना और बच्चों की नीड को ध्यान में रखकर ही इस तरह की जो रिफॉर्म्स करना, ताकि बच्चा जो है अच्छे से सीख सके और एग्ज़ाम वो ईज़िली दे सके, उसमें उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर हम देखते हैं कि regular regularly updating the pedagogical skill of the teachers and administrators by conducting in service in service training program workshop कि जैसे मैंने आपको बताया कि टाइम टाइम पे इस तरह के in service teacher training program workshop organize करना, ताकि जो टीचर्स की जो टीचिंग स्किल्स हैं, जो पेडागोजिकल स्किल्स हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, उनकी जो स्किल्स है उसको और अच्छा बनाया जा सके। To purpose plan to achieve quality benchmark in school education consistent with the national goal, कि राष्ट्रीय लक्ष्यों के अनुरूप विद्यालय शिक्षा में गुणवत्ता के मानक प्राप्त करने की योजना का प्रस्ताव करना। कि मेन पर्पस क्या है कि जो हमारी जो नेशनल एजुकेशन है, जो नेशनल गोल है, उसको अचीव करना थ्रू एजुकेशन। और इसके अलावा टेंथ और ट्वेल्थ के बोर्ड के एग्ज़ाम्स कंडक्ट करना और जो बच्चे पास होते हैं उनको सर्टिफिकेट देना सीबीएसई का काम है। To adapt an innovative method to achieve academic excellence के अनुकूल और नए तरीकों द्वारा शैक्षणिक उत्कृष्टता को प्राप्त करना, कि टीचर्स को नए नए मेथड्स हैं, इनोवेशंस हैं टीचिंग में, उसको इंट्रोड्यूस कराना, इसके लिए वर्कशॉप कराना, ताकि टीचर्स को इन मेथड से इंट्रोड्यूस करवाया जा सके और टीचिंग लर्निंग में को और बेहतर बनाया जा सके। To encourage school to document the progress of student, कि स्कूल्स को इस तरह से मोटिवेट करना कि जो भी उनके यहाँ पे बच्चे पढ़ रहे हैं उनका जो डॉक्यूमेंट है उसको मेंटेन करना, ताकि जो स्कूल्स क्या करें कि स्कूल के पास बच्चों का डॉक्यूमेंट होगा तो उससे क्या होगा कि बच्चों के बारे में और बेहतर तरीके से पता लगा सकते हैं, उनके लिए काम किया जा सकता है। तो सभी बच्चों का रिकॉर्ड मेंटेन करना। ये सी बी एस ई किसको कहता है? जो उसके अंदर में जो एफिलिएटेड स्कूल है सबको कहता है कि तुम बच्चों का एक रिकॉर्ड मेंटेन करो जिससे हम बच्चों के बारे में जान सकें। To organize various capacity building and empowerment program to update the professional competency of teachers, कि शिक्षकों की व्यावसायिक क्षमता के विकास के लिए विभिन्न क्षमता निर्माण और सशक्तिकरण कार्यक्रम आयोजित करना। To define appropriate approaches of academic activities to provide stress-free, child-centered and holistic education to all children, कि सभी बच्चों को तनाव मुक्त, बाल केंद्रित और समग्र शिक्षा प्रदान करने के लिए उपयुक्त शैक्षिक दृष्टिकोण को परिभाषित करना। आप समय समय पर देखते हो सी बी एस ई इस तरह से नई नई चीज़ें करता रहता है ताकि एजुकेशन क्या हो, चाइल्ड सेंटर्ड हो और इस तरह की हो कि बच्चों को स्ट्रेस फ्री किया जा सके और उनकी नीड के अकॉर्डिंग जो कोर्सेज हैं, जो मेथड्स हैं, जो करिकुलम है लाया जा सके ताकि बच्चा स्ट्रेस फ्री होकर चीज़ों को सीखे। इसके अलावा to analyse and monitor the quality of academic activities by collecting the feedback from of different stakeholders. अलग अलग स्टेक होल्डर्स का मतलब है टीचर्स, पेरेंट्स, सोसाइटी के लोग, बच्चे, जो भी एजुकेशन से जुड़े लोग हैं उनको हम स्टेक होल्डर्स कहते हैं। तो विभिन्न हितधारकों से प्रतिक्रिया एकत्र करके शैक्षणिक गतिविधियों की गुणवत्ता का विश्लेषण और अवलोकन करना कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सभी से समय समय पे फीडबैक लेना ताकि एजुकेशन का जो स्टेटस है पता चल सके, अगर उसमें कोई कमियां हैं तो उसको दूर किया जा सके। तो आज आपने सी बी एस ई का नाम तो बचपन से सुनते आ रहे हो और आज हमने जाना कि सी बी एस ई जो है बोर्ड के एग्ज़ाम तो कंडक्ट करता ही करता है। इसके लिए इसके अलावा नए नए मेथड से टीचर को इंट्रोड्यूस करवाता है, स्कूल्स को एफिलिएशन देता है और इसके अलावा जो बच्चे बोर्ड के एग्ज़ाम कंप्लीट करते हैं उनको सर्टिफिकेट देता है। टीचर्स के प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए टाइम टाइम पे वर्कशॉप जो है ऑर्गेनाइज करता है, in service teacher training program organise करता है और हमेशा इस चीज़ में लगा रहता है कि जो हमारा नेशनल गोल है उसको अचीव किया जा सके थ्रू एजुकेशन और बच्चों के वोकेशनल डेवलपमेंट के लिए भी वोकेशनल कोर्सेज चलाता है। तो और बाकी इसके अलावा कि एजुकेशन को किस तरह से स्ट्रेस फ्री बनाया जा सकता है, इसके लिए टाइम टाइम पे जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे उनका फीडबैक लेता है ताकि शिक्षा की जो प्रेजेंट टाइम में जो कमियां है उसको दूर करके एक अच्छी शिक्षा बच्चों तक पहुंचाई जा सके। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो आप अपनी कमेंट ज़रूर दें, अपना फीडबैक ज़रूर दें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।